हेलो एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक। तो iran ने ऑफर करा है दोबारा से इंडियन फर्म्स को कि आप 30% स्टेक ले सकते हैं हमारे gas field में। और gas field से यहाँ farzad b gas field की बात चल रही है, जिसमें कि india पहले भी स्टेक लेना चाहता था, काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड भी था, बट बाद में iran ने बेसिकली एक तरीके से धोखा दे दिया था india को और india को बाहर निकाल दिया था इस प्रोजेक्ट से। अब क्या ये gas field प्रोजेक्ट था, इंडियन कंपनीज का इसमें क्या रोल था, फिर iran ने इंडियन कंपनीज को बाहर क्यों निकाला, बेसिकली उनसे प्रोजेक्ट क्यों छीना, ये सब डिस्कस करेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जो ongc videsh limited है हमारी, जो ओवरसीज आर्म है oil and natural gas corporation यानी ongc की, उसने इस gas field को डिस्कवर करा था 2008 में और अब iran ने 30% स्टेक ऑफर करा है ongc videsh limited को इस प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट के लिए। इसको farzad b नाम दिया गया था और 90 डेज का टाइम दिया है india को इस ऑफर को एक्सेप्ट करने में। अगर india की तरफ से कोई हाँ या ना नहीं जाता है, कोई रिस्पॉन्स नहीं जाता है, तो iran उसको ना ही समझेगा बेसिकली। अब ये पूरा प्रोजेक्ट समझते हैं, कब शुरू हुआ, क्या क्या इसमें बीच में दिक्कतें आई, वो सब कुछ। इसका जो एक्सप्लोरेशन सर्विस कॉन्ट्रैक्ट था वो साइन हुआ था 25 दिसंबर 2002 को ovl के साथ। ovl यानी कि ongc videsh limited के साथ, ठीक है। और इसके डिस्कवरी के बाद इसको नाम दे दिया था farzad b। अब ये जो डिस्कवरी हुई थी इसमें ये पाया गया कि यहाँ इस जगह पर, इस फील्ड में 23 ट्रिलियन क्यूबिक फीट के गैस रिजर्व्स है, जिसमें से कि 60% को रिकवर करा जा सकता है। 2008 की डिस्कवरी के बाद 2011 अप्रैल में जो इंडियन कंसोर्टियम मतलब ovl ने एक मास्टर डेवलपमेंट प्लान भेजा, अ, Iranian ऑफशोर ऑयल कंपनी को, जिसको कि nioc ने अथॉरिटी दी थी उस टाइम पे डेवलपमेंट ऑफ farzad b की। nioc मतलब नेशनल Iranian oil कॉरपोरेशन, तो मतलब iran की तरफ से IOOC और हमारी तरफ से ovl इसके डेवलपमेंट को देख रही थी। अब नवंबर 2012 में एक डेवलपमेंट सर्विस कॉन्ट्रैक्ट दोनों कंपनी के बीच निगोशिएट करवाया गया, लेकिन वो फाइनलाइज नहीं हो पाया क्योंकि तब तक iran पे सैंक्शंस लग चुके थे इंटरनेशनल, अ, उसके न्यूक्लियर प्लान्स की वजह से। फिर अप्रैल 2015 में निगोशिएशंस फिर से शुरू हुए और इस बार iran की तरफ से आई Pars oil and gas company POGC as its representative. 2016 में दोनों साइड्स ने निगोशिएट कर लिया, लेकिन 2016 में ही iran की तरफ से एक स्टेटमेंट आता है कि जो इंडियन प्रपोजल है हम उसको अभी एग्जामिन कर रहे हैं और वो एग्रीमेंट जो है वो बहुत ही अनलाइकली है क्योंकि काफ़ी सारे डिफरेंस है हम iran की डिमांड में गैस प्राइस की और india के ऑफर में, यानी कि india वो प्राइस ऑफर नहीं कर रहा है जो iran डिमांड कर रहा है, तो अग्रीमेंट अभी होना इज़ वेरी वेरी अनलाइकली। ये iran का स्टेटमेंट था।
और इसी के बाद 2017 की देखो ये न्यूज़ है कि iran ने Farzad B gas field को लेकर ये बोला है कि हम india को रिप्लेस कर सकते हैं रशियन फर्म से, मतलब india को बाहर निकाल सकते हैं इस प्रोजेक्ट से। और इवन iran का एक ये भी स्टेटमेंट आया था कि वी आर नॉट ऑब्लाइज्ड कि हम india को ही ये प्रोजेक्ट दें। तो बेसिकली india को iran का पूरा जो मोटिव था वो ये था कि india इस प्रोजेक्ट से निकल जाए और रशियन फर्म्स इस प्रोजेक्ट को ले ले डेवलपमेंट के लिए। अब देखो कायदे से तो ये फर्म india का ही होना चाहिए था, ये डेवलपमेंट, ये जो प्रोजेक्ट था ये india का ही होना चाहिए था, लेकिन iran की हरकतों की वजह से iran ने उसको निकाल दिया। और रशियन के साथ उनका एक एग्रीमेंट भी साइन हो गया था, उसके बाद नहीं हो पाई, नहीं बन पाई इनकी बात प्रोजेक्ट की, बट हाँ रशियन फर्म्स ने एग्रीमेंट साइन कर दिया है, ये न्यूज़ भी बाहर निकली थी। तो india ने जो इतना पैसा लगाया, डिस्कवर करा फरजान gas field, वो तो सब बेकार गया इस तरीके से, क्योंकि india को तो आप रिप्लेस ही कर जा रहे हो। फिर 2017 में ही एक और मास्टर डेवलपमेंट प्लान को बनाया गया रिवाइज करके, और फिर 2019 अप्रैल में nioc ने प्रपोज करा कि हम डीएससी के तहत ही डेवलपमेंट ऑफ gas field करेंगे। लेकिन अगेन जो us sanctions थे वो iran पर लग गए नवंबर 2018 में, और टेक्निकल स्टडीज़ को भी कंक्लूड नहीं करा गया, जिसके बाद की कमर्शियल निगोशिएशन होते। अब रशियंस तो नहीं इन्वेस्ट कर रहे थे इस gas field में उसके बाद 2017 के बाद, लेकिन 2020 में फिर एक और स्टेटमेंट आता है iran की तरफ से कि अब हम जो ये कॉन्ट्रैक्ट है farzad b डेवलपमेंट का, ये एक Iranian कंपनी के साथ ही कर रहा है, मतलब हम एक लोकल कंपनी को ही ये प्रोजेक्ट थमाएंगे अब। और मार्च 2021 में इन्होंने इंडियन कंसोर्टियम यानी कि ovl को भी ये नोटिफाई कर दिया था कि हम अभी लोकली इसको डेवलप करेंगे, हमें आपकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन सबको पता है iran की कंडीशन फिलहाल क्या है, इतने ज़्यादा us sanctions के बाद ट्रेड नहीं हो पाता है, इकोनॉमी इतनी डाउन जा रही है, 60% ऑफ पॉपुलेशन पॉवर्टी को झेल रही है अकॉर्डिंग टू डाटा। सो ये नहीं कर पाया और अब फिर से बोल रहा है कि जो इंडियन कंपनी है वो 30% स्टेक अगर लेना चाहे और डेवलप करना चाहे इस gas field को तो कर सकती है। अब आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इसकी डिस्कवरी में india ने 85 मिलियन यूएस डॉलर्स खर्चे थे। अगर देखो ये हाथ से चला ही गया था बेसिकली प्रोजेक्ट, बिल्कुल iran ने बाहर ही निकाल दिया था india को, तो ये पैसे जो गए थे बर्बाद थे। अब दोबारा अगर हम इस offer को एक्सेप्ट करते हैं iran के, तो क्या भरोसा कि कल को फिर बोल दे कि हम तो आपके साथ नहीं करना चाहते ये, फिर हमने जितने पैसे लगाएंगे वो फिर बर्बाद जाएंगे। दूसरी, दूसरा जो रीज़न है कि india को सोचना पड़ेगा इस बारे में कि अगर us sanctions दोबारा ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं फिर क्या होगा। तो हमें इस offer को एक्सेप्ट करने से पहले काफ़ी सोचना पड़ेगा। बाकी जो भी होता है I keep you updated. This was the news for you guys. I hope you loved it. If you did please give it a thumbs up and subscribe to my channel, and I'll see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.